तो दोस्तों अगर आपके फोन में भी नेटवर्क कम आते हैं, नहीं आते हैं, या फिर फूल नेटवर्क नहीं आते हैं और आपका इंटरनेट काफी स्रो चलता है, तो ऐसे हिं, आज की वीडियों के अंदर हम आपको आपके फोन की थिर्फ तीन ऐसी ट्रिक्स के बारे में उसके बाद दोस्तों आप देखेंगे कि आपके फोन का जो internet है वो बिल्कुल 5G की तरह से चलेगा और आपके फोन का जो network है वो बिल्कुल full network आएगा आप कहीं पर भी हो तो दोस्तों आपको करना क्या है कि आपको इस वीडियो को अच्छे ध्यान से पूरा इंड तक देखना होगा अब दोस्तों अगर आप सोच रहे हैं कि हम मैं कौन सा फोन यूज़ कर रहा हूँ तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले आप लोगों से यहां पर request है कि सबसे पहले बटन को प्रसर के वीडियो को कर दीजे लाइक उसके बाद सब्सक्राइब बटन को प्रसर के चैनल सब् इस वीडियो को आपके जितने भी दोस्त है वाटसेप पर गुरुप्स हैं वहाँ पर ज्यादा ज्यादा आपको शेयर जरूर करना है आप जैसे इतना कुछ कर लेते हैं चली वीडियो करते हैं श्टार्ट अब जैसे कि मैंने शुरुआते पता है कि आप कोई सावी फोन यूजज कर रहे हैं आपको बिल्कुल भी टेंसन लेने की जरूत नहीं आपके फोन का इंटरनेट जो है बिल्कुल 5G जैसे चलेगा बस आपको तीन सेटिंग्स जो है वह आन करनी है अब दोस्तों यह तीन सेटिंग आन करने के लिए आपको अपने फोन की सेटिंग में जाना है अब दोस्तों आप जो सेटिंग में जाएंगे तो यहां पर आपको नेटवर्क एंड इंटरनेट के नाप सेटिंग मिलेगी तो इस पर आपको टाइप करना है और यहां पर दोस्तों आपको जिस भी में Um में सीलेक्ट करता हूँ इस एक स्थिये आपको स начала पाफ स्थिय तरीकेसे बंद कर देना है अब दोस्तों यहां इसे बंद करना है और इसे आपको क्या करना है कि आपको 30 सेकंड तक यहां दोस्तों कम से कम 30 सेकंड तक इसे बंद करके रखना है इससे आपके फोन के सभी नेटवर्क वहरा जो है चले जाएंगे और उसके बाद आपको 30 सेकंड इंतजार कर लेना है उसके बाद आपको क्या यूजर जो है इस तरह ध्यान नहीं जाता अगर आप ऐसे करके देखेंगे तो आप खुद देखेंगे कि आपका जो है इंटरनेट की स्पीड और आपके नेटवर्क की जो है स्ट्रेंथ है वो काफी ज्यादा भाई हो जाती है अब उसके बाद दोस्तों आपको दूसरी मिल जाएगी आटोमेटिकली सेलेक्ट नेटवर्क अब दोस्तों यहाँ पर आप देखते यह सेटिंग बंद है हमारे फोन में चूज नेटवर्क पर जियो फोर जी है चुक्कि मैं जी यूज कर रहा हूं अगर आप को दूसरा सिम यूज कर रहे हैं तो आपको वहाँ पर उस ब्रांड का नाम आ जाएगा तो आपको यहाँ से हटा कर इस सेटिंग को आन करना है इससे क्या होगा कि आपका फोन आटोमेटिकली बेस्ट नेटवर्क सेलेक्ट करेगा अगर आप इस सेटिंग को आन करेंगे ओके तो इसे आपको आन करेंगे तो आपके फोन का नेट तो आपको इंटरनेट का डायलर से काम है तो आपको डायल करना इस्टार है तो आपको नीचे आना है और नीचे यहाँ पर आपको एक SMSC कि यहाँ पर आपको एक Code होता है तो उस Code को आपको अपडेट करना है तो आपको क्या करना है यहाँ पर Code कैसे लाना है आपको यहाँ पर refresh का अपसन दिखाए ज़रा तो आप जैसे इस refresh वाले आपशन पर टैप करेंगे आप देख रहते हैं यहाँ पर एक Code आ चुका है अब को क्या करना यहां पर दोस्तों आपका यह network की strength वगयरा है तो इसे आपको update कर देना है अब इस पर आपको tap कर देना बस दोस्तों यह automatically update हो जाएगा और आपको यहां से बाहर निकलाना है बस दोस्तों इतना काम कर लेना है उसके बाद आप देखेंगे कि आपके phone में बिलकुल full network आएगा और साथ ही दोस्तों आपका internet बिलकुल 5G जैसे चलेगा तो दोस्तों कुछ इस ट्रिक की मदद से आप भी अपने phone की internet औ network की problem को दूर कर सकते हैं तो उस्तों यही था इस वीडियो में I hope आपको वीडियो पसंद आए होगी वीडियो को like कीजिए, share कीजिए और आगे भी इसी वीडियो के लिए चैनल सब्स्क्राइब कीजिए फिर मिलते नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अपना ख्याल रख की आपका दिन सुभू